नमस्कार, welcome to soil and water conservation engineering lecture series. पिछले वीडियो में आपने water erosion के बारे में विस्तार पूर्वक जाना, water erosion के टाइप्स के बारे में जाना, जिसमें आपने rain drop splash erosion, rill erosion, sheet erosion और Gully erosion और स्ट्रीम बैंक erosion के बारे में जाना। इस वीडियो में हम जानेंगे Gully erosion के बारे में विस्तार पूर्वक, गली का फॉर्मेशन कैसे होता है उसके बारे में जानेंगे। तो चलिए जानते हैं। तो इस वीडियो में आप सबसे पहले जानेंगे Gully erosion के बारे में और Gully erosion के क्या-क्या मेन प्रोसेसेस हैं, जिसमें दो प्रोसेसेस आती हैं, वाटरफॉल erosion और चैनल erosion, इसके बारे में जानेंगे। फिर स्टेजेस ऑफ Gully erosion के बारे में जानेंगे, जिसमें चार स्टेजेस हैं Gully erosion की। फिर हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ गलीज के बारे में जानेंगे, बेस्ड ऑन साइज और बेस्ड ऑन शेप, शेप के आधार पे और साइज के आधार पे गली को किस तरह क्लासीफाई किया गया है उनके बारे में जानेंगे। फिर हम लोग जानेंगे रेवाइन वर्सेस गली, मतलब रेवाइन और गली में क्या डिफरेंस है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले तो Gully erosion होता क्या है, हमने पिछले वीडियो में भी जाना था। तो चूँकि water erosion का फर्स्ट स्टेज होता है रेनड्रॉप स्प्लैश erosion, और फिर धीरे धीरे जब इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी पूरी तरह से सेटिस्फाई हो जाता था हो जाता है, तब होता है आपका ओवरफ्लो, और ओवरफ्लो से आपका सीट erosion होता है। फिर जब लगातार सीट erosion होता है तो धीरे धीरे आपका सेलो चैनल बनता है, फिंगर लाइक चैनल्स, वो चैनल कहलाता है रील्स। अब वो रील्स धीरे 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 जब वाइड हो जाता है, वाइडर हो जाता है और डिटैचमेंट कंटिन्यू होते रहता है, तब बनता है आपका गली। अब ये क्या है, एडवांस और लास्ट स्टेज ऑफ erosion है, जि, जिसके बारे में आपने पिछले वीडियो में जाना है। अब तो इसकी क्या क्या मेन प्रोसेसेस है Gully erosion की, तो मैंने बताया वाटरफॉल erosion, जिसे हेड कट erosion भी कहा जाता है, और दूसरी है चैनल erosion. तो water वाटरफॉल erosion में किस तरह erosion होता है, ये किस तरह का प्रोसेस है, तो आप देख सकते हैं। तो वाटरफॉल erosion में क्या होता है, जो ओवर हेड होता है, जो water का मेन हेड होता है वो फॉल करता है, मतलब गली में गिरता है, गली में फॉल करता है। गिरने के कारण क्या होता है कि जो हेड के कारण अंडरकट होता है water. तो आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं कि किस तरह गली में water फॉल हो रहा है, वाटरफॉल हो रहा है, और उसके कारण नीचे का जो soil है वो अंडरकट हो रहा है, और अंडरकट होने के कारण ये अपस्लोप एक्सटेंशन हो रहा है। ये अपस्लोप एक्सटेंशन आप देख सकते हैं। तो ये इसी को कहते हैं वाटरफॉल erosion या हेड कट erosion. तो आप देख सकते हैं ये आपको नेचुरली किस तरह दिखाई देता है आपको वाटरफॉल erosion. मतलब क्या होता है, जब water फ्लो करती है तो उसका जो हेड है, water का हेड, वो फॉल करता है, गिरता है, और उसके बाद वो हेड क्या करता है, को जो हेड एंड होता है वो कट करता है soil को। आप देख सकते हैं किस तरह soil को यहाँ कट कर रहा है, और उसके कारण क्या होता है कि आपका अप स्लोप एक्सटेंशन होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं किस तरह अप स्लोप एक्सटेंशन हो रहा है गली का। इस तरह से आपका वाटरफॉल erosion होता है। अब चलिए जानते हैं चैनल erosion के बारे में। अब चैनल erosion क्या होता है, जो water फ्लो करता है गली में, जो water फ्लो करता है, आप देख सकते हैं किस तरह गली में water फ्लो कर रहा है, उसके कारण क्या होता है, जो जो soil प्रेजेंट रहता है नीचे water के नीचे, वो क्या होता है कि इरोड होता है, मतलब इरो मतलब उसका वो erosion होता है, उसका डिटेचमेंट होता है। और धीरे धीरे क्या होता है कि स्लाइडिंग होता है, और स्लाइडिंग होने के कारण क्या होता है, जो गली के वाल्स हैं वो कोलैप्स कर जाते हैं और साइड वाल धंस जाते हैं, ढह जाते हैं। तो इस, इसे कहते हैं हम लोग चैनल erosion. तो आपने दो मेन प्रोसेसेस जाना, वाटरफॉल erosion और चैनल erosion के बारे में, जो कि गली डेवलपमेंट की मेन प्रोसेसेस हैं। तो अब चलिए जानते हैं कि state, stages of gully development, gully का डेवलपमेंट किस तरह से होता है। तो गली डेवलपमेंट के चार स्टेजेस होते हैं फॉर्मेशन के। पहला फॉर्मेशन स्टेज, जिसमें क्या होता है कि रील बनता है गली में, मतलब मैंने बताया कि रील धीरे धीरे जब वाइडर होता है तो उसके कारण क्या होता है कि गली का फॉर्मेशन होता है, जिसमें चैनल erosion होता है टॉप soil का, और धीरे धीरे वो रील का रील चेंज हो जाता है गली में। अब क्या होता है, दूसरा स्टेज आता है आपका डेवलपमेंट स्टेज। डेवलपमेंट स्टेज में आपका वाटरफॉल erosion और चैनल erosion दोनों होता है, जिसके कारण क्या होता है कि आपका आपका क्या होता है, डाउन अप स्ट्रीम मूवमेंट होता है गली का, और जो गली होता है वो इनलार्ज होता है और उसका डेप्थ और विड्थ दोनों इनलार्ज होने लगता है, बढ़ने लगता है। फिर धीरे धीरे आता है थर्ड स्टेज है हीलिंग स्टेज। आपका फॉर्मेशन स्टेज, रील से गली का फॉर्मेशन हुआ, फिर धीरे धीरे जब टाइम बढ़ते जाता है, time due with time development stage आता है। डेवलपमेंट स्टेज के बाद भी धीरे धीरे टाइम के साथ साथ आपका आता है धीरे धीरे गली में वेजिटेशन का ग्रोथ स्टार्ट होने लगता है। तो वेजिटेशन ग्रोथ स्टार्ट होने के कारण उस स्टेज को क्या बोलते हैं, हीलिंग स्टेज। हीलिंग स्टेज इसलिए करते हैं जब, क्योंकि जब वेजिटेशन का ग्रोथ स्टार्ट होता है तो धीरे धीरे soil erosion कम होने लगता है, इसलिए इस स्टेज को हम लोग कहते हैं हीलिंग स्टेज। उसके बाद जब पूरी तरह से वेजिटेशन का ग्रोथ होता है, वेजिटेटिव ग्रोथ हो जाता है, तो उसके कारण क्या होता है, जो गली का सरफेस है, गली का जो नाला का जो सरफेस है वो स्टेबल ग्रेडियंट में पहुंच जाता है, मतलब उसका जो स्लोप होता है वो स्टेबल हो जाता है। फिर स्टेबल होने के कारण क्या होता है कि erosion धीरे धीरे कम हो जाता है और एक स्टेबलाइजेशन हो जाता है गली का वेजिटेशन ग्रोथ के कारण। तो इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं स्टेबलाइजेशन स्टेज। तो हम हमने देख हम देख सकते हैं कि चार स्टेजेस होती हैं गली की। पहला फॉर्मेशन स्टेज, दूसरा डेवलपमेंट स्टेज, तीसरा हीलिंग स्टेज और चौथा स्टेबलाइजेशन स्टेज। इस तरह से आपका फोर स्टेज कंप्लीट होता है और गली का फॉर्मेशन होता है।
तो अब हम लोग जानेंगे कि क्लासिफिकेशन ऑफ गली, गली को किस तरह क्लासीफाई किया गया है। तो बेस्ड ऑन शेप और बेस्ड ऑन साइज गली को क्लासीफाई किया गया है। तो बेस्ड ऑन शेप आपका यू शेप, वी शेप और ट्रेपेजॉइडल शेप का भी देखा जाता है। मैक्सिमम तौर पे गली को यू शेप और वी शेप पे का, का शेप का देखा जाता है। तो अब यू शेप की गली बनती कैसे है, तो यू शेप का गली कैसे बनता है, तो आपका जब टॉप soil और सब soil का आपका जब सेम रेजिस्टेंट होता है अगेंस्ट erosion, तब आपका यू शेप का erosion गली बनता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि आपका ए होराइजन और बी होराइजन आपका सेम रेजिस्टेंट प्रोवाइड की हुई है, जिसके कारण water का जो इफेक्ट होता है दोनों का सेम रेजिस्टेंट हो रहा है, दोनों soil का, सब soil का, टॉप soil और सब soil का, तो समान प्रकार से दोनों का erosion होता है। उससे क्या होता है कि यू शेप का एक गली का फॉर्मेशन होने लगता है। तो इसे कहते हैं हम लोग यू शेप गली। अब दूसरा होता है वी शेप गली। अब वी शेप गली में क्या होता है कि जो टॉप soil होता है वो कम रेजिस्टेंट होता है आपका आपका अगेंस्ट erosion, मतलब आपका कम रेजिस्टेंट अगेंस्ट erosion होता है, मतलब आपका अपर soil का, अपर होराइजन का, ए होराइजन का क्या होता है, ज़्यादा erosion होता है, और आपका सब soil का क्या होता है कि वो मोर रेजिस्टेंट होता है अगेंस्ट erosion, जिसके कारण क्या होता है कि नीचे का जो सब सब soil होता है वहाँ कम वाटर soil का erosion हो पाता है, जिसके कारण क्या होता है कि वी शेप का गली फॉर्मेशन होता है। तो आप दोनों पिक्चर में समझ सकते हैं कि क्या होता है यू शेप में। तो यू शेप में क्या होता है कि टॉप soil और सब soil का सेम रेजिस्टेंट होता है अगेंस्ट erosion, तो इसलिए दोनों सेम टाइप से रेजिस्टेंट करती है erosion, और उसमें सेम टाइप का erosion सेम अमाउंट में erosion होता है, जिसके कारण यू शेप का गली बनता है। अब वी शेप का गली में क्या होता है, जो टॉप soil होता है वो लेस रेजिस्टेंट होता है और सब soil क्या होता है वो मोर रेजिस्टेंट होता है अगेंस्ट erosion, उसके कारण क्या होता है कि वी शेप का गली फॉर्मेशन होता है। अब बेस्ड ऑन साइज हम लोग बांटते हैं स्मॉल, मीडियम और लार्ज, लार्ज साइज में गली को। तो इसमें क्या होता है, स्मॉल साइज गली में क्या होता है, डेप्थ होता है वो लेस देन वन मीटर होता है और उसका ड्रेनेज एरिया क्या होता है, लेस देन टू हेक्टेयर होता है। मतलब जिस गली का डेप्थ वन मीटर से कम हो और ड्रेनेज एरिया टू हेक्टेयर से कम हो तो उसे हम लोग स्मॉल गली कहेंगे। फिर मीडियम गली आता है, मीडियम साइज गली। इसमें क्या होता है, जो डेप्थ होता है, गहराई जो होती है वो एक से पाँच मीटर का होता है और उसका ड्रेनेज एरिया दो से बीस हेक्टेयर का हो सक होता है। तो हम लोग मीडियम साइज गली में क्या कहेंगे कि जो आपका डेप्थ एक से पाँच मीटर का होता है और दो सौ दो से बीस मीटर का आपका दो से बीस हेक्टेयर का आपका ड्रेनेज एरिया होता है। अब लार्ज, लार्ज में क्या होता है कि लार्ज में आपका होता क्या है कि मोर देन फाइव मीटर आपका गहराई होता है डेप्थ, और मोर देन ट्वेंटी हेक्टेयर आपका ड्रेनेज एरिया होता है। तो इस तरह से लार्ज में बांटा गया। तो हम लोग बेस्ड ऑन साइज तीन type, small, medium, large. Small में गहराई less than one metre, drainage area less than two hectare. Medium में गहराई वन टू फाइव मीटर और drainage two to twenty hectare drainage area. अब लार्ज में क्या होता है, मोर देन फाइव मीटर गहराई और मोर देन ट्वेंटी हेक्टेयर उसका ड्रेनेज एरिया होता है। तो इस तरह आप गली को क्लासीफाई करते हैं बेस्ड ऑन शेप और बेस्ड ऑन साइज। अब चलिए जानते हैं कि रेवाइन और गली में क्या डिफरेंस है। रेवाइन को हिंदी में बोलते हैं बीहड़, तो बीहड़ और गली को क्या बोलते हैं, नाला। तो बीहड़ और नाला में क्या अंतर है उसके बारे में हम जानते हैं। जो गली और रेवाइन दोनों एक्सट्रीम केस है soil erosion का फॉर्म है। अब गली यूजुअली कैसे फॉर्म होता है, आपने देखा कि रील्स जब ज्वाइन होती हैं और धीरे धीरे एक्सटेंड होती हैं तो गली का फॉर्मेशन होता है। अब गली का formation according to water shed area, drainage area, soil characteristic और अलाइनमेंट या ग्रेडियंट ऑफ चैनल, ये गली को डिवाइड किया जाता है और बेस्ड ऑन साइज में भी डिवाइड किया जाता है, जो आपने पिछले वीडियो में आपने देख लिया, पिछले स्लाइड में आपने देख लिया। अब जो होता है कि जब रेवाइन जो होता है वो एक्सट्रीम केस है, जो किस कैसे बनता है, तो ये नेटवर्क ऑफ गलीज से बनता है। जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ गलीज होती हैं उनके नेटवर्क से आपका रेवाइन बनता है। अब रेवाइन बनता है तो ये रेवाइन क्या होता है कि ये बहुत ही इसका ड्रेनेज डेंसिटी बहुत ही हाई होता है, इसमें ड्रेनेज बहुत ही ज़्यादा होता है और इसमें जो स्लोप होता है वो मल्टी डायरेक्शनल होता है, बहुत ही ज़्यादा इसमें स्लोप होता है और अलग अलग डायरेक्शन में इसका ढाल होता है, मतलब बहुत ही ढलान होता है, ढालू होता है। इसके कारण क्या होता है कि इसको हम लोग प्लाविंग और टीलेज के द्वारा हम लोग मैनेज नहीं कर पाते रेवाइन को, बीहड़ को। और मुख्यतः बीहड़ पाया कहाँ जाता है इंडिया में, भारत में, तो रेवाइन आपको पाया जाता है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात और राजस्थान में। और गली कहाँ मोस्टली पाया जाता है, तो गली आपको मिल पाया जाता है पठारी एरिया में, plateau region of eastern region में। आपका गली आपको यहाँ पूर्वी भारत के पठारी क्षेत्रों में, जैसे छोटा नागपुर का पठार हुआ या के क्षेत्र में आपको देखा जा सकता है। फिर फुट हिल्स ऑफ हिमालय, हिमालय के जो फुट हिल्स हैं, शिवालिक रीजन हुए है, ये सब में आपको गली का फॉर्मेशन दिखाई देता है। और फिर डेक्कन प्लेट्यू में भी आपको, दक्कन का पठार में भी आपको गली का फॉर्मेशन दिखाई देता है। तो चलिए अब रेविन का एग्जाम्पल आप देखें, बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है चंबल रेविन, चंबल का बीहड़ जो मध्य प्रदेश में है। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं कि चंबल का जो एरिया है, सेंट्रल एरिया का बहुत ही कम्प्लेक्स रीजन है वर्ल्ड का, और ये यहाँ की महत्वपूर्ण नदी है चंबल रिवर। और ये पार्टिकुलरली लगभग कितने एरिया में लगभग फैला हुआ जो चंबल रिवर, तो 4800 स्क्वायर किलोमीटर में पूरा लगभग फैला हुआ है और डायसेक्टेड रेवाइंस वहाँ प्रेजेंट है, बहुत सारे बीहड़ प्रेजेंट, आप पिक्चर में प्रेजेंट देख सकते हैं रेवाइन। अब चंबल रेवाइन किस तरह फॉर्मेशन हुआ है, तो maximum soil erosion soil loss से हुआ है इसका फॉर्मेशन। अब इस रीजन को हम लोग बेडलैंड टोपोग्राफी भी बोलते हैं और बेडलैंड टोपोग्राफी को किस तरह कैरेक्टराइज करते हैं, तो undulating flood plain, flood plain के कारण क्या होता है, अंडुलेटिंग एरिया होता है, उबड़ खाबड़, और गलीज और रेवाइंस से मिल करके ये बेडलैंड बनता है। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं कि भारत का महत्वपूर्ण एग्जाम्पल में से है चंबल का बीहड़, जो कि बहुत ही एक महत्वपूर्ण रेवाइन का एग्जाम्पल है। तो इस तरह से आपने इस वीडियो में गली के बारे में जाना, Gully Erosion के बारे में, Gully Erosion में कौन कौन सी मेन प्रोसेसेस हैं, वाटरफॉल erosion और चैनल erosion के बारे में जाना, फिर 4 स्टेजेस ऑफ गली डेवलपमेंट के बारे में जाना, जिसमें फॉर्मेशन स्टेज, फिर आपका डेवलपमेंट स्टेज, हीलिंग स्टेज और स्टेबलाइजेशन स्टेज आता है। फिर आपने गली को बांटा, बेस्ट गली का क्लासिफिकेशन आपने जाना बेस्ड ऑन साइज और based on shape. Based on shape आपने यू शेप और वी शेप के बारे में जाना, और उसी तरह आपने based on size small, medium, large के बारे में जाना। उसके बाद आपने रेवाइन और गली में डिफरेंस जाना और आपने एग्जाम्पल के तौर पर चंबल रेवाइन के बारे में जाना। तो इस तरह से आपने वीडियो में विस्तारपूर्वक Gully Erosion के बारे में जाना। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।